आज हम बनाएँगे आलू मटर की सब्ज़ी, जो कि बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आती है। इसे रोटी, पराठे, पूरी, चावल सबके साथ खाया जाता है। तो इसे बनाने के लिए कुछ बेसिक चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें चार उबले आलू, मटर, प्याज ले लेंगे एक, दो हरी मिर्च, एक टमाटर, धनिया पत्ती। यहाँ कढ़ाई गरम करके तेल डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे जीरा, सूखी लाल मिर्च और एक तेज़पत्ते को तोड़ करके डाल देंगे। अब डालेंगे हम इसमें हींग। मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें हींग डालना ज़रूरी होता है। अब हम इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च, प्याज और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और प्याज को तब तक भुनेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा भुन चुका है। जब प्याज हमारा इस स्टेज में आ जाए तो हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी चम्मच कुटी हुई अदरक लहसुन। आप इसकी जगह अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर कुटी हुई अदरक लहसुन का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है सब्जी में, इसलिए हमने इसका इस्तेमाल किया है। इसका कच्चापन ख़त्म होने तक हमने इसे फ्राई किया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने डाला है हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। और अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो रखेंगे, वो इसलिए क्योंकि हमारे मसाले जले नहीं और मसालों को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप रेड चिल्ली पाउडर डाल सकते हैं, पर हमने नहीं डाला है क्योंकि हमने दो हरी मिर्च कटी हुई डाली थी। अब हम इसमें मटर डाल देंगे और इसे मिक्स करते हुए हम आधी मिनट तक भुनेंगे और फिर हम डाल देंगे इसमें टमाटर। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक डालने से क्या होगा कि हमारे टमाटर जल्दी गल जाएँगे और मसाले में एकदम मिक्स हो जाएँगे। टमाटर को हमें अच्छी तरीके से गलाना है। आपको याद होगा फ्रेंड्स, मैंने बोला था कि मसाले को लो फ्लेम पर ही भुने। उससे होगा ये कि एक तो मसाले हमारे जलेंगे नहीं और दूसरा अगर हम धीरे-धीरे मसाले को अच्छी तरह से भुनेंगे तो उसमें taste निखर कर आएगा एकदम। नमक को हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक कर चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, चार पाँच मिनट भुनने के बाद हमारे मसाले कुछ इस तरह से दिख रहे हैं। देखिए एकदम टमाटर बिल्कुल गल चुका है और मटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं।
इस स्टेज पर हम डालेंगे अपना एक सीक्रेट मसाला। तो हमने डाला है एक छोटी चम्मच चिकन मसाला। अगर आप चिकन मसाला नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पे मैगी मसाला या गरम मसाला पाउडर डाल सकते हैं। आधी मिनट भुनने के बाद जो हमारे उबले हुए आलू हैं, उसे हम रफली तोड़कर डाल लेंगे इस तरीके से। देखिए, इस तरीके से एकदम रफली तोड़कर डालना है। तो सारे आलू को हम इसी तरीके से डाल लेंगे। अब गैस की फ्लेम को थोड़ी तेज़ कर लेंगे और आलू को चलाते हुए दो मिनट तक भुनेंगे। अगर आपको आलू मटर की सूखी सब्ज़ी खानी है तो इसी स्टेज पर हम इसे थोड़ी देर और भून के धनिया पत्ती डाल करके गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। लेकिन हम बना रहे हैं तरी वाली सब्ज़ी तो दो मिनट भुन गए हैं, इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, ज़्यादा तरी पसंद हो, पतली तरी तो उसके हिसाब से, और गाढ़ी तरी पसंद हो तो उसके हिसाब से। आपने किस चीज़ के साथ खाना है इस पर भी डिपेंड करता है। तो पानी हमने डाल लिया है, अब हम इसे ढककर पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम ढक्कन हटाकर इसे चेक कर लेंगे। सब्जी हमारा बन के तैयार है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। लास्ट में डालेंगे हम इसमें धनिया पत्ती और गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच घी भी डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। आलू मटर की सब्जी हमारी तैयार हो गई है एकदम। अब हम इसे एक प्याले में निकाल लेंगे। अगर हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।